बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। क्लास Play Group उन्वान हरफ जीम की पढ़ाई, सफ़ा नंबर पंद्रह और सोलह, वीडियो नंबर आठ। स्टूडेंट्स, अपनी किताब हरफ कहानी इब्तदाई तस्वीरी कायदा को ओपन करें। आज दिन है सोमवार और तारीख़ है इक्कीस सितंबर 2020 जमात का काम। सबसे पहले टीचर हमारे जो पिछले हरूफ की दोहराई करवाएंगी। अलिफ़ अलिफ़ अनार, अलिफ़ अंगूर, अलिफ़ अमरूद, अलिफ़ अहमद। बे। स्टूडेंट, बे के नीचे एक कैंडी होती है। बे के नीचे जब हम एक कैंडी लगाएंगे तो वो कौन सा हरफ बन जाता है? बे। बे बतख, बे बादल, बे बारिश, बे बिल्ली। उसके बाद है पे। ये हरफ पे है, इसके नीचे तीन कैंडियाँ होती हैं। जब <clears throat> इसके नीचे हम तीन कैंडियाँ लगाएंगे तो ये कौन सा हरफ बन जाता है? पे। पे पौधा, पे पत्ता, पे पानी। पे के बाद है ते। ये हरफ ते है, इसके ऊपर दो कैंडियाँ होती हैं। ते तालाब, ते तितली, ते ताली। टे, जिसके ऊपर एक कैप बनी होती है उसको कहते हैं टे। ये हरफ टे है। टे टमाटर, टे ट्रक, टे टोकरी। से। से के ऊपर तीन कैंडियाँ होती हैं। से समर, से समन, से साकिब।
स्टूडेंट्स, आज हम जिस हरफ की पढ़ाई करनी है वो हरफ जीम है। ये हरफ जीम है। इसकी बैली में, ये इसकी बैली है, इसकी बैली में एक कैंडी है। जिसकी बैली में एक कैंडी होती है वो हरफ जीम होता है। ये कौन सा हरफ है? जीम। जीम जुराबें, जीम जूते, जीम जादूगर। स्टूडेंट्स, अब आपको टीचर जीम हरफ से बनने वाली एक कहानी सुनाएंगी। आज जवाद की सालगिरह है। उसकी अम्मी उसके लिए नए जीम से जूते और जीम से जुराबें लाईं। जीम से जवाद के अब्बू ने एक जीम से जादूगर बुलाया। जीम से जो बच्चों को जीम से जादू के करतब दिखाएगा। स्टूडेंट्स, ये था हमारा क्लास का काम जो मुकम्मल हो गया है और अब घर का काम है सफ़ा नंबर तेरह और चौदह। स्टूडेंट्स, मेरी उर्दू की नोटबुक की किताब ओपन करें। हमने करना क्या है, हरफ टे पर पेंसिल फेरें। स्टूडेंट्स, ये कौन सा हरफ है? टे। जिसके ऊपर एक कैप बनी हुई होती है वो कौन सा हरफ होता है? टे। आज हमने क्या करना है, इसके ऊपर पेंसिल फेरनी है। ये है जो हमें डॉट्स दिए गए हैं, जो हमें नकात दिए गए हैं, इनको हम मिलाएंगे तो ये कौन सा हरफ हो जाएगा? टे बन जाएगा। सबसे पहले हमने इस एरो से स्टार्ट करना है और इन डॉट्स के ऊपर ऊपर राइट करना है और ये हरफ टे राइट हो जाएगा। और इसके ऊपर ये जो कैप बनी हुई है इसके ऊपर भी हमने पेंसिल फेरनी है। इसी तरह टीचर ने जैसे डॉट्स के ऊपर ऊपर राइट किया हुआ है, आप लोगों ने भी टे के बिल्कुल ऊपर ऊपर और नकात को बिल्कुल नकात के साथ मिलाते हुए राइट करना है, जिससे हमारा हरफ टे राइट हो जाता है। इस तरह आप लोगों ने पूरे पेज के ऊपर ये राइट करना है। ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है हरफ से पर पेंसिल फेरें और तस्वीर में रंग भरें। हमने क्या करना है, हरफ से के ऊपर पेंसिल फेरनी है और से से समर में कलर करने हैं। ये कौन सा हरफ है स्टूडेंट्स? से। इसके ऊपर तीन कैंडियाँ हैं ना, तो ये हरफ से है, इसके ऊपर इसको हरफ से कहते हैं। और इसकी हमने डॉट जॉइनिंग करनी है। सबसे पहले हमने एरो से स्टार्ट करना है और नकात को मिलाते जाना है, तो हमारा हरफ से राइट हो जाएगा। फिर हमने क्या करना है, हरफ से आ, समर में कलर करने हैं।
जो हमारे ये दिया गया है, केला दिया हुआ है, अनार दिया हुआ है, सेब दिया गया है और अंगूर दिए गए हैं। इनके अंदर हमने रंग भरने हैं। केले में कौन सा कलर होता है? पीला। और अनार में कौन सा कलर होता है? रेड। और सेब में कलर कौन सा होता है? वो भी उसमें रेड होता है। और अंगूर में कौन सा कलर होता है? सब्ज़। और हमें ये स्ट्रॉबेरी भी दी गई है। स्ट्रॉबेरी में कौन सा कलर होता है? वो भी रेड कलर की होती है। तो हमने इसमें डिफरेंट कलर करने हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। सबसे पहले हमने आउटलाइन बनानी है। जिस भी हम फ्रूट को हम कलर करेंगे उसमें उस कलर की हमने सबसे पहले आउटलाइन बनानी है, उसके बाद उसको कलर करना है। जैसे हम अगर अनार में हम कलर कर रहे हैं तो सबसे पहले हम इसकी आउटलाइन बनाएंगे रेड कलर से, फिर हम इसके सेंटर से कलर करेंगे। और डार्क कलर करने हैं स्टूडेंट्स, जिससे हमारी वाइट स्पेस नहीं होनी चाहिए। वाइट स्पेस होगी तो वो कलर अच्छे नहीं लगते। इसके बाद अगर हम अंगूर में कलर करेंगे तो सबसे पहले हम सब्ज़ रंग से आउटलाइन बनाएंगे, फिर उसके सेंटर से कलर करेंगे। नीचे स्टूडेंट्स हमने क्या करना है, से के ऊपर हमने पेंसिल फेरनी है, एस एरो से स्टार्ट करना है हमने और यहाँ तक कंप्लीट करना है, जिससे हमारा कौन सा हर्फ राइट हो जाएगा, से। हमारा से हर्फ राइट हो जाएगा। इसी तरह हमने नीचे वाली लाइन में भी ऐसे ही राइट करना है। Okay students, thank you.